जैसरी राधिक्रिष्णी आईए आज आज आप सब जानेंगे वैसाख मास शुक्ल पक्ष में मोहिनी एकादस्षी का ब्रत जो की वर्ष दुहजार चोबिस में कब धारण किया जा रहा है तो जानेंगे ब्रत के शुब महुर्द के बारे में पारण का क्या समय होगा पारण के जीवन में लक्षमी नरायन के क्रपा से आप सभी को सभी प्रकार के सुख और शम्रिधि की प्राप्ती फृत प्रतेक महा के क्रिश्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष की एक आदसी तिथी के दिन एक आदसी का ब्रत धारन किया जाता है। इस तीन भगवान विश्णू, माता लक्ष्मी और भगवान स्रकृष्ण के बाके बिहारी सुरूप का पूजन करते हैं तो इस प्रकार ब्रत को धारन करने से व्यक्ति के सभी प्रकार के पापों का नाश होता है। तथा इस ब्रत को धारन करने से अनेको गोदान का पूनिफल प्राप्त होता है। जो भी भक्त जन एकादसी का ब्रत धारन करते हैं उन्हें एकादसी ब्रत के लिए जो की दस्मी के दिन से ही ब्रत में नियमों का पालन करना चाहिए। दस्मी तिथि के दिन सुर्यास्त होने से पहले हैं भोजन गहन कर लेनी चाहिए। दस्मी एकादसी और द्वादसी इन तीन दिनों तक शुद और शात्विक्ता का पालन करना चाहिए। तामसिक वस्तों का नशीले पदार्थों का सिवन नहीं करना चाहिए दसमी की रात्री ब्रह्मिशर्ज का पालन करते हुए भगवान विश्णू के नामों का अस्मरन करते हुए सोना चाहिए और एक अदसी की सुवाँ ब्रह्म महुर्त में उठ करके नित्य कर्याओं से रुवित्त हो करके गंगा नदी में या घर के नहाने के पानी में ही थोड़ा सा गंगा जल मिला करके अष्णान करना चाहिए सुद्वस्तर धारन करके ब्रत्य का संकल प्लेना चाहिए भगवान विशनु भगवान सरकृष्ण से प्रातना करनी चाहिए कि है भगवान आज मैं मुहिनी एक अदसी का ब्रत धारन करने जा रहा हूँ या करने जा रही हूँ इस प्रकार से भगवान से प्रातना करे कि यह ब्रत मेरा निर्विघन पूरा हो और हमें पुर्णे फलों की प्राप्ति हो हमारे सभी प्रकार के दैविक और भौतिक पाप नश्ट हो जाएं इस प्रकार से भगवान से प्रातना करनी चाहिए और एक आदसी तिथी के दिन भगवान विश्णु माता लक्षमी और भगवान सिर्कृष्ण के मां की विहारी सुरूप का पोजन करना चाहिए इस मुष्णु के जो की 18 मई 2024 दिन शनी बार सुबह 11 बज़कर 24 मिनट और एक आधसी तिति की जो स्मापति है वह 19 मई 2024 दिन रबिवार दो पहर एक बज़कर 51 मिनट पे एकादसी तिथी की समाप्ती है तो हमें सुद्धरूप से जो एकादसी ब्रत्य के लिए समय प्राप्त हो रहा है तो सभी भक्तजन 19 मई 2024 दिन रवी बार्व को ब्रत्य को धारन करेंगे ब्रत्य का पारण जो की हरिवासर समाप्त होने की बात करना चाहिए हरिवासर का समय द्वादसी तिथी का पहला चोथाई हिस्ता हरिवासर का होता है तो 12 तिथी की जो समाप्ती है वहब 20 मई 2024 दिन सों बार को साम 4 बजे 12 तिथी की समाप्ती है तो सभी भक्त जन व्रत्यका पारण जो की 20 मई सों बार के दिन करेंगे पारण का समय सुभा 5 बजकर 12 मिनट से सुभा 8 बजकर 12 मिनट तक व्रत्यका पारण किया जाएगा मुहिनी एक आदसी ब्रत्य का पारण जो की कुशोद केन पारणम यानि की कुशा के जल से ब्रत्य का पारण किया जाएगा यह संभब ना हो पाए तो आप तुलसी दल, जल या फल से ब्रत्य का पारण करें एक आदसी तिति के दिन सुर्योदय का जो समय है वह समय सुभा 5.11 और सुर्यास्त साम 6.38 ब्रह्ममुर्थ का जो समय होगा वह समय सुभा 4.5 मिनट से सुभा 4.47 मिनट तक रहेगा एक आदसी तिथी के दिन योग जो की 19 माई को इस तिन बड़ा ही अच्छा योग बन रहा है इस तिन बजर योग होगा सुबह 11 बजकर 25 मिनट तक उसके बाद शिद्धी योग इस तिन सरवार सिध्धी योग अमरे सिध्धी योग और दूई पुसकर योग बन रहा है सरवार सिध्धी योग और अमरे सिध्धी योग जो की एक आदसी तिथी के दिन 19 माई को सुबह 5 बजकर 28 मिनट से रातरी 3 बजकर 16 मिनट तक होगा और दूई पुसकर योग जो की सुबह 3 बजकर 16 मिनट से शुरू है और इसकी समापती अगले दिन यानि की 20 माई की सुबह 5 बजकर 28 मिनट पे दूई पुसकर योग समापत होगा तो इस बार एक आदसी तिथी के दिन बड़ा ही अच्छा सयोग बन रहा है तो इस दिन पृत्त को धारन करना जो की अनंतफल दाई होगा 19 माई को राहु काल का समय साम 4 बजकर 57 मिनट से साम 6 बजकर 38 मिनट तक होगा और 20 माई को राहु काल का समय की दोरान कोई भी शुभकारिय या नया कारिय नहीं करना चाहिए इस बात का ध्यान रखे जो भी भक्त जन प्रत्य को धारन करने वाले हैं उन्हें इस तिन भगवान विश्नु मादालक्ष्मी और भगवान सरकृष्ण के बांकी बिहारी सुरूप का पूरे बिदी बिधान के साथ पूजन करना चाहिए इस तिन गंद पुष्पु धूप दीप आदिसे भगवान क पूजा करनी चाहिए भगवान विश्नु को अक्षत नहीं चढ़ाया जाता है इस वात का ध्यान रखे अक्षत के जगह उन्हें काले तिल चढ़ाएं जो चढ़ाएं तुलसी पत्र चढ़ाएं नेवेदी में विश्यस प्रकार से दूस्ते बने हुए वस्तु का भगवा भगवान को भोग लगाना चाहिए और जब भी भगवान को भोग लगाते हैं तो तुलसी पत्र डाल करके ही भगवान को भोग लगाना चाहिए व्रत के दोरान ब्रती को किसी के उपर कुरोद नहीं करनी चाहिए अपने मन में किसी के प्रती इरसा या दूस का भाव नहीं लाना चाहिए, ब्रह्मिशर्ज का पलन करना चाहिए, ब्रत्य के दोरान मास मजरा लहसन प्याज आदी का परयोग बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, ब्रह्मिशर्ज का पलन करना चाहिए, भगवान विश्नु के चरणों में अपना मन लगाना चाहिए, भगवान के पाप ताप को नश्ट कर देते हैं जब व्यक्तिके पाप और ताप नश्ट होते हैं तभी उनके कोरने उदित हो पाते हैं उसके बात सांसारी सुखों की प्राप्ती होती है एक आदसी तिथी के दिन दिन रातरी उफवास रहते हुए प्रत्य को धारण करना चाहिए जो केला, आम, अंगुर, बादाम, पिस्ता, आदिका आप पर्योग कर सकते हैं तो आसा करता हूँ कि यह जानकारी आपको अच्छा लगा हो आपका अगर किसी भी प्रकार का प्रश्ण हो तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखे इसी प्रकार से यानबर्धक चानकारिया, प्राप्त करते रहने के लिए, प्रत्पूजा के बारे में जानने के लिए, कथा को सुनने के लिए चैनल पे अगर आप पहली बारा आये हैं तो चैनल को लाल बटन दबा करके सबस्क्राइब करें साथ में वेल आइकन घंटी को दबाए ताकि आने वाली वीडियो का नोट्फिकेशन आपको समय से मिलता रहे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, शुखे रहें और स्वस्त रहें जैसे राजिकिशन, धन्यवाद